Hello everyone, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम अपने इस वीडियो में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जिसे इंग्लिश में One word substitution कहते हैं, उसको कवर करेंगे। ये जो वीडियो है वो PCS R O A R O R O में आपने देखा होगा जो UP PCS R O A R O conduct कराता है, उसमें प्रीलिम्स में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, इसमें दस क्वेश्चन इस टॉपिक से, मात्र इसी टॉपिक से hindi के जो है जो दस क्वेश्चन है इसी टॉपिक से आते हैं। वहीं बात करें R O A R O mains का, तो इस मेंस में इसका वेटेज और ज़्यादा बढ़ जाता है और वो दस क्वेश्चन से बढ़ के बारह क्वेश्चन हो जाते हैं, जो जी आई सी का मेंस होने वाला है। और बहुत सारे एग्जाम है जिसमें One word substitution यानी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पूछते हैं, तो उस एग्जाम के लिए पर्टिकुलर यह जो वीडियो है वो बहुत ही यूजफुल होने वाला है। तो वीडियो को वीडियो को बिना स्किप किए हुए कंप्लीट वॉच करिए, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपयोग के लिए दी जाती है, उसे एक शब्द में किस नाम से जाना जाता है? तो उसे पाथेय कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है। नेक्स्ट है आधी रात का समय। आधी रात का समय इसे एक वर्ड में निशीथ नाम से जाना जाता है। आधी रात का समय यह निशीथ कहलाता है। नेक्स्ट है जिसके पास कुछ ना हो, जिसके पास कुछ ना हो उसे एक शब्द में अकिंचन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अकिंचन कहा जाता है। नेक्स्ट है जिसे बुलाया ना गया हो, जिसे बुलाया ना गया हो उसके लिए जो एक शब्द है वो अनाहूत है। और अगर पूछा जाए जिसे बुलाया गया हो तो वो हो जाएगा आहूत। आहूत मतलब जिसे बुलाया गया हो और अनाहूत मतलब होता है जिसे बुलाया ना गया हो। इसका नेक्स्ट है मोक्ष की इच्छा रखने वाला। मोक्ष की इच्छा रखने वाला इसको एक शब्द में मुमुक्षु कहते हैं। इसकी स्पेलिंग भी देख लीजिएगा कभी कभी, क्योंकि ये जो है स्पेलिंग मिस्टेक भी पूछता है जो जिस एग्जाम में, तो इसको जो है इसमें जो मात्राएं हैं वो इधर उधर कर देता है, तो इस, इसकी स्पेलिंग भी ध्यान रखिएगा। मोक्ष की इच्छा रखने वाला ये मुमुक्षु कहलाता है, क्योंकि जो भी मेंस का एग्जाम या जो आयोग मेंस मेंस का एग्जाम कंडक्ट कराता है तो उसमें लिखने को होता है। तो अगर हम इसको इसकी स्पेलिंग अच्छे से देख के लिख के अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं हमसे गलती हो जाएगी। तो जो जो कि क्योंकि इसमें hindi है तो मैथ की तरह नंबर मिलता है, अगर आपका एक वर्ड भी गलत है तो आपका पूरा नंबर कट जाएगा। तो इसकी स्पेलिंग को ध्यान से रख के पढ़ना बहुत ज़रूरी है। मोक्ष की इच्छा रखने वाला ये मुमुक्षु कहलाता है। नेक्स्ट है रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान, उसे एक वर्ड में नेपथ्य कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है कि रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान वो क्या कहलाता है, तो वो नेपथ्य कहलाता है। अगला है हवन में जलाने वाली लकड़ी, हवन में जलाने वाली लकड़ी, इसे एक शब्द में समिधा कहते हैं, समिधा कहा जाता है। नेक्स्ट है, दिशाएँ ही जिसका वस्त्र है, दिशाएँ ही जिनका वस्त्र है उन्हें एक शब्द में दिगंबर कहा जाता है। अगला है, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, इनके लिए जो एक शब्द है वो कानीन है। कानीन उन्हें किसे कहते हैं? जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो उसे एक शब्द में कानीन कहा जाता है। वहीं नेक्स्ट है, पेट की अग्नि, पेट की अग्नि को जठराग्नि कहा जाता है, पेट की अग्नि को जठराग्नि कहा जाता है। जो सूर्य, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके, जो स्त्री मतलब इतना अधिक पर्दे में वो रहती है कि वो सूर्य भी ना देख सकती है, उस स्त्री के लिए पर्टिकुलर जो शब्द है वो क्या है? वो है असूर्यम पश्या। असूर्यम पश्या वह स्त्री जो सूर्य भी नहीं देख सकती है उसके लिए एक शब्द है वो है असूर्यम पश्या। ये अपश्या, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है कि उसको एक शब्द में क्या कहते हैं उस स्त्री को जो कभी सूर्य भी नहीं देख पाती है, तो उसके लिए कौन सा शब्द है? असूर्यम पश्या। इसकी स्पेलिंग भी कभी-कभी पूछने को आता है, इसको भी ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट है, जो युद्ध में स्थिर रहता है, जो युद्ध में स्थिर रहता है उसके लिए जो एक शब्द है वो है युधिष्ठिर। युधिष्ठिर जो युद्ध में स्थिर रहता है उसे युधिष्ठिर नाम से कहा जाना जाता है। नेक्स्ट है, जो हमेशा रहने वाला है, जो हमेशा रहने वाला है वो क्या है? वो शाश्वत है। जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है उसे एक शब्द में विपत्नीक कहा जाता है, विपत्नीक कहा जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है, जिस पेड़ से पत्ते झड़ गए हों उसे अपत कहा जाता है। जिस पेड़ से पत्ते झड़ गए हों उनके लिए जो एक शब्द है वो क्या है? अपत है। तैरने की इच्छा, तैरने की इच्छा जो है वो तितीर्षा कहलाती। तैरने की इच्छा तितीर्षा का, जैसे मोक्ष की इच्छा मुमुक्ष कहलाती है, वैसे तैरने की इच्छा ये तितीर्षा कहलाती है। नेक्स्ट है, हाथी की पीठ पर रखे जाने वाला जो एक होता है उसे एक वर्ड में क्या कहते हैं? तो हाथी के पीठ पर जो रखा जाता है उसे एक वर्ड में या एक शब्द में हौदा बोला जाता है। अगला है, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसके लिए जो एक शब्द है वो है अप्रमेय। अप्रमेय मतलब जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके। नेक्स्ट है, उपनिवेश से संबंध हो जिसका, जिसका उपनिवेश से संबंध हो उसके लिए एक शब्द है औपनिवेशिक। अगला है, रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्थित स्त्री, जो ये वही क्वेश्चन है, जैसे इसको ऐसे भी पूछ सकते हो, वह स्त्री जो कभी सूर्य को भी ना देख सके, या फिर रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री, इसके लिए जो एक शब्द है वो है असूर्यम पश्या। असूर्यम पश्या। नेक्स्ट है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति। उत्तराधिकार में जो प्राप्त संपत्ति होती है उसके लिए एक शब्द रिक्त है। क्या है? रिक्त। गिरा हुआ, गिरा हुआ के लिए एक शब्द क्या है? पतित। पतित मतलब क्या होता है? गिरा हुआ। नेक्स्ट है, अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला ये क्या कहलाता है? स्वयं सेवक कहलाता है। गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वालों, गुरु के समीप शिक्षा ग्रहण करने के लिए जो एक शब्द है वो है अंत्यवासी। ये क्वेश्चन आप देखे होंगे कि कितना ज़्यादा आयोग का फेवरेट क्वेश्चन है और कितनी बार पूछा गया है कि गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने के लिए एक शब्द पर्टिकुलर क्या है, वो है अंत्यवासी। इसे जो है ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला है अपना उद्देश्य पूर्ण करने पर संतुष्ट, यानी उसे एक शब्द में कृतार्थ कहा जाता है। अगला है नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वालों की सूची। नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वालों की सूची, इसे एक शब्द में काली सूची कहा जाता है। काली सूची यही जो ब्लैक लिस्ट होता है, अभी हमने सुना है जो एफ ए टी एफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है, उसके द्वारा जो पाकिस्तान है, क्योंकि पाकिस्तान टेररिस्टों को फंडिंग करती है, इसलिए इसे जो है ब्लैक लिस्ट में डालने की कोशिश की गई। तो ब्लैक लिस्ट मतलब वही है जो असामाजिक कार्य करें या फिर समाज के विरुद्ध कार्य करें, उसे जो है ब्लैक लिस्टेड यानी hindi में काली सूची नाम से जाना जाता है। तो नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वालों की जो सूची होती है उसे काली सूची कहा जाता है। जो उपकार, जो किए गए उपकार को मानता है, जो मानता है उसके लिए एक शब्द है कृतज्ञ। अगर पूछे कि जो किए गए उपकारों को नहीं मानता है, जो किए गए उपकारों को नहीं मानता है, तो उसके लिए एक शब्द हो जाएगा कृतघ्न। क्या हो जाएगा? कृतघ्न। जो नहीं मानता है वो कृतघ्न हो जाएगा और जो किए गए उपकारों को मानता है वो कृतज्ञ हो जाएगा। नेक्स्ट है पेट की अग्नि। पेट की अग्नि क्या कहलाती है? पेट की अग्नि जो है जठराग्नि कहलाती है। अगला है बच्चों को सुलाने के लिए गाया जाने वाला गीत या लोरी कहा जाता है। जो बच्चों के सुलाने के लिए गीत गाया जाता है उसे लोरी कहा जाता है। नेक्स्ट है जो नभ में चलता है, जो नभ में चलता है उनके लिए एक शब्द है खेचर। खेचर वो जो नभ में चलता है। नेक्स्ट है व्याकरण के ज्ञाता, व्याकरण के ज्ञाता को वैयाकरण कहा जाता है। इसकी भी स्पेलिंग आप देख लीजिएगा कि वैयाकरण कैसे लिखा जाता है। व्याकरण के ज्ञाता को वैयाकरण कहा जाता है। नेक्स्ट है बढ़ा चढ़ाकर कहना। बढ़ा चढ़ाकर कहने के लिए एक शब्द क्या है? अतियुक्ति या फिर अतिशयोक्ति। बढ़ा कर चढ़ाकर कहने के लिए जो एक शब्द है वो है अतिशयोक्ति या फिर अतियुक्ति। नेक्स्ट है जो छीड़ ना हो सके, जो छीड़ ना हो सके उसके लिए एक शब्द है अक्षय, मतलब जिसका क्षय ना हो सके उसे क्या कहेंगे? अक्षय कहेंगे। नेक्स्ट है बहुत अधिक बोलने वाला, बहुत अधिक बोलने वाला, इसके लिए एक शब्द है वाचाल या फिर इसे कभी-कभी मुखर भी कहा जाता है। जो बहुत अधिक बोलता है उसे वाचाल या फिर मुखर कहा जाता है। नेक्स्ट है तिलक लगाने के लिए जिस अन्न का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे अक्षत कहते हैं। नेक्स्ट है जिसका इलाज ना हो सके, जिसका इलाज ना हो सके उसे असाध्य या फिर ला इलाज नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, जिसे जीता ना जा सके, जिसे जीता ना जा सके उसके लिए एक शब्द क्या है? अजेय। जिसे जीता ना जा सके उसके लिए एक शब्द अजेय है। नेक्स्ट है, जिस स्त्री का पति जीवित है, जिस स्त्री का पति जीवित है उसे सधवा कहते हैं। वहीं जिस स्त्री का पति जीवित नहीं या फिर जिस जिस स्त्री का पति मर चुका है या मृत्यु हो चुकी है उसके लिए एक शब्द क्या होगा यहाँ पे? विधवा हो जाएगा। नेक्स्ट है, जिसका जन्म छोटी जात में हुआ हो उसे क्या कहते हैं? अंत्यज कहते हैं। अंत्यज, ये स्पेलिंग भी देख लीजिए क्योंकि ये स्पेलिंग एरर भी आता है इसमें hindi में, तो अंत्यज कहते हैं जिसका जन्म छोटी परिवार में हुआ है या सॉरी जिसका जन्म छोटी जात में या फिर निचले वर्ण में हुआ है उसे एक शब्द में अंत्यज कहते हैं। अगर वहीं पे आ जाए जिसका जन्म बड़ी जाति या फिर उच्च कुल में हुआ है उसे क्या कहते हैं? उसे कुलीन कहते हैं, उसे कुलीन कहते हैं। नेक्स्ट है, जो सब कुछ जानता है, जो सब कुछ जानता है उसके लिए एक शब्द है सर्वज्ञ। जिसके सिर पर चंद्रमा हो उसके लिए एक शब्द है चंद्रशेखर। जिसके हृदय में ममता नहीं है, जिसके हृदय में ममता नहीं है उसके उसके लिए एक शब्द है निर्मम। अभी आपको ये क्वेश्चन सारे इजी लग रहे होंगे, लेकिन जब एग्जाम में, एग्जाम हॉल में आप बैठते हैं तो जो ऑप्शन दिया रहता है उसमें आप कम से कम दो ऑप्शन में आप कंफ्यूज रहेंगे। इस, इसलिए इसको एकदम ध्यान से पढ़ने, क्योंकि hindi लगता है कि बहुत ईजी है और नंबर इससे गेन हो सकता है और सच में ईजी भी होती है, नंबर गेन भी किया जा सकता है, लेकिन hindi एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें छोटी छोटी गलती हो जाती है तो बहुत ज़्यादा फिर नंबर डाउन हो जाता है। इसलिए इसमें मतलब इसको, इसका जो छोटे छोटे जो इसकी, इसकी स्पेलिंग है, इसका पर्टिकुलर क्या वर्ड होगा, ये सब देखने की बहुत जरूरत है। तो जिसके लिए, जिसके हृदय में ममता नहीं है उसके लिए एक शब्द क्या है? निर्मम है। अगला है, पतियुक्ता स्त्री को एक शब्द में क्या कहते हैं? तो पतियुक्ता स्त्री को एक शब्द में सधवा कहा जाता है। नेक्स्ट है, झगड़ा लगाने वाला मनुष्य, इसको लिए एक शब्द नारद है। नारद, झगड़ा लगाने वाले मनुष्य को एक शब्द में क्या कहते हैं? नारद कहते हैं। नेक्स्ट है, महल के भीतर, भीतरी भाग को किस शब्द से जानते हैं? जो महल का भीतरी भाग है उसे अंतःपुर नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, जो कठिनाई से समझने योग्य है उसे दुर्बोध कहा जाता है। दुर्बोध मतलब उसे समझने में बड़ी कठिनाई हो रही है। नेक्स्ट है, जो पृथ्वी से संबंध है, जो पृथ्वी से संबंध है उसके लिए एक शब्द है पार्थिव, यानी जिसका संबंध पृथ्वी से है। अगला है, जो पहले था पर अब नहीं है, जो पहले था पर अब नहीं है उसके लिए एक शब्द है भूतपूर्व, मतलब ये पहले था लेकिन प्रेजेंट टाइम में नहीं है तो इसे एक शब्द में भूतपूर्व कहा जाता है। अगला है, जो कठिनाई से मिलता हो, जो कठिनाई से मिलता है उसके लिए जो है एक शब्द है दुष्प्राप्य या फिर दुर्लभ, कंफ्यूज नहीं होना है। जो कठिनाई से समझने योग्य है उसे दुर्बोध कहा जाता है। वहीं जो कठिनाई से मिलता है या फिर प्राप्त होता है उसके लिए एक शब्द दुष्प्राप्य या फिर दुर्लभ है।
अगला है, बहुत सी भाषाओं को जानने वाला, बहुत सी भाषाओं को जानने वाले के लिए जो एक शब्द है वो है बहुभाषाविद। अगला है, जिसे जानने की इच्छा है, जिसे जानने की इच्छा है उसे जिज्ञासा बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? जिज्ञासा। जानने की इच्छा, इसको एक शब्द में जिज्ञासा, जैसे मोक्ष की इच्छा उसे मुमुक्षु बोलते हैं, और जानने की इच्छा वो है क्या है? जिज्ञासा है। नेक्स्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मदिरा पीने का प्याला। जो मदिरा पीने का प्याला होता है उसे क्या कहा जाता है? चषक कहा जाता है, चषक। जो स्त्री के वशीभूत है, जो स्त्री के वशीभूत है, भूत है, उसे स्त्रैण कहा जाता है। नेक्स्ट है, सवाल जवाब, बहस हुज्जत या दिए गए उत्तर पर उत्तर, इसे एक शब्द में प्रत्युत्तर कहते हैं। मतलब जो सवाल जवाब करते हैं और या फिर किसी क्वेश्चन का उत्तर तुरंत दे देते हैं उसे क्या बोलते हैं? प्रत्युत्तर बोलते हैं। अगला है, और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वह कन्या जिसके साथ विवाह का वचन दिया गया है उसे क्या बोलते हैं? वागदत्ता बोलते हैं, वागदत्ता नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, ऐसी जीविका जिसका कुछ ठीक ठिकाना ना हो, मतलब ऐसी आजीविका जिसका कुछ पता ना हो, उसे एक शब्द में क्या बोलते हैं? आकाश वृत्ति बोलते हैं, आकाश वृत्ति। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, मरणासन अवस्था वाला, मरना, मर, मरणासन अवस्था वाले के लिए जो एक शब्द है वो है मुमूर्षु। क्या है? मुमूर्षु। नेक्स्ट है, जिसे अपनी जगह से अलग कर दिया गया हो, जिसे अपनी जगह से अलग कर दिया गया हो, यानी उसे क्या कहेंगे? विस्थापित, यानी उसे अपनी जगह से अलग कर दिया गया है। अगला है, बुरे उद्देश्य से की गई गुप्त मंत्रणा, जो बुरे उद्देश्यों से गुप्त मंत्रणा, मंत्रणा की जाती है उसे दूराभिसंधि कहते हैं। क्या कहते हैं? दूराभिशब्द, यानी बुरे उद्देश्य के लिए की गई गुप्त मंत्रणा को एक मंत्रणा को एक शब्द में दूराभिसंधि नाम से जाना जाता है। अगला है, अपने सहारे पर रहने वाले, जो अपने सहारे रहते हैं उसे स्वावलंबी कहते हैं। नेक्स्ट है, जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके, जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसे अप्रमेय कहते हैं, और जो सिद्ध हो सके वो क्या कहलाएँगे? वो प्रमेय कहलाएँगे। नेक्स्ट है, किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला, ये क्या कहलाएगा? ये जिज्ञासु कहलाएगा। क्या? जिज्ञासु कहलाएगा। नेक्स्ट है, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके, ये हो चुका है, उसे असूर्यम पश्या नाम से जाना जाता है। अगला है, कुछ खास शर्तों पर किसी कार्य को करने का समझौता, इसके लिए एक शब्द है संविदा। इसे किस नाम से जाना जाता है? संविदा। यानी संविदा जो होता है वो किसी किसी खास शर्तों पर कार्य किया, जैसे जैसे आप सुने होंगे कि जो संविदा पे जो नौकरी मिलती है, संविदा पे जो नौकरी मिलती है वो पर्टिकुलर एक समझौता होता है, उसमें कुछ शर्तें रखी जाती है जिसके अकॉर्डिंग जो है आपको जॉब करनी होती है। तो उसे एक शब्द में क्या कहेंगे? संविदा कहेंगे, जो किसी कार्य को करने के लिए एक मतलब कुछ पर्टिकुलर जो समझौते होते हैं या फिर रूल रेगुलेशन होता है, उसको फॉलो करना होता है। नेक्स्ट है, जिसकी पहले से कोई आशा ना हो, जिसकी पहले से कोई आशा ना हो, उसे बोलते हैं अप्रत्याशित। नेक्स्ट है, राज्य द्वारा निकाला गया आधिकारिक आदेश, राज्य द्वारा निकाला गया आधिकारिक आदेश, इसे अध्यादेश कहा जाता है, अध्यादेश कहा जाता है। ये अध्यादेश की जो स्पेलिंग है आप देख लीजिएगा, स्पेलिंग मिस्टेक में पूछता है, अध्यादेश के लिए अध्यादेश में बड़ा आकर देगा, बड़ा अध्यादेश, तो आप अध्यादेश की जो स्पेलिंग है वो देख लीजिएगा, इसी तरह लिखा जाता है। नेक्स्ट है, वह स्त्री जिसका पति परदेश अथवा विदेश गया हो, उसके लिए एक शब्द क्या है? प्रोषित पतिका, प्रोषित पतिका। आप ये क्वेश्चन देखेंगे कि जो आयोग है, आयोग के द्वारा ये बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है, हर बार लगभग एक दो मतलब ईयर के गैप में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल ही जाएगा कि वह स्त्री जिसका पति परदेश गया हो उसके लिए एक शब्द क्या है? प्रोषित पतिका है। अगला है पैर से सिर तक, पैर से सिर तक के लिए एक शब्द क्या है? आपाद मस्तक। पैर से सिर तक के लिए एक शब्द जो है वो है आपाद मस्तक। नेक्स्ट है अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाला, अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाले के लिए एक शब्द है दुराग्राही। अगला है जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से किया जा सके उसे क्या बोलते हैं? दुर्निवार। जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से किया जा सके उसके लिए एक शब्द है दुर्निवारण। अगला है जो पान करने योग्य नहीं है, जो पान करने, करने योग्य नहीं उसके लिए एक शब्द है अपेय। अपेय। जो बहुत अधिक बोलता हो या बहुत बोलता हो उसे क्या बोलते हैं? वाचाल बोला जाता है। नेक्स्ट है जंगल की आग, जंगल की आग को दावानल बोला जाता है। अभी हमने पढ़ा है पेट की आग, पेट की आग को जठराग्नि बोलते हैं, जंगल की आग को दावानल बोलते हैं। वहीं समुद्र की आग अगर पूछे तो उसे बड़वानल कहा जाता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना इन तीनों में। नेक्स्ट है आगे की सोचने वाला, जो आगे की सोचने वाला है उसके लिए एक शब्द है अग्र सोची। आगे की सोचने वालों के लिए एक शब्द है अग्र सोची। नेक्स्ट है समुद्र की आग, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, समुद्र की आग, इसके लिए एक शब्द है बड़वानल। क्या है? बड़वानल। अगला है पेट की आग, पेट की आग के लिए एक शब्द क्या है? जठराग्नि। पेट की आग के लिए जठराग्नि है। नेक्स्ट है जो भेदा या तोड़ा ना जा सके, जो भेदा या तोड़ा ना जा सके उसके लिए एक शब्द है अभेद्य। अगला है कान के नीचे लटकता हुआ कोमल भाग, कान के नीचे लटकता हुआ कोमल भाग क्या कहलाता है? कर्णपाली कहलाता है। कान के नीचे लटकते हुए कोमल भाग के लिए जो एक शब्द है वो क्या है? कर्णपाली कहलाता है। फ्रेंड, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my video.